Audio Jungle.
तो महाराष्ट्र में BJP सरकार गिरने के बाद झारखंड की 81 सीटों के लिए क्या कहता है जनता का Exit Poll, किसके साथ है जनादेश, क्योंकि जनादेश ही तय करेगा झारखंड के अंदर किसकी बनेगी सरकार। क्या यहाँ पर गठबंधन जो यहाँ पर जेएमएम, कांग्रेस और आरजेडी के बीच महागठबंधन है उसकी जीत होगी या अमित शाह यहाँ पर वापसी करेंगे, क्योंकि रैलियों का दौर जारी हो चुका है। प्रधानमंत्री मोदी जी की बात करें तो जनादेश मांगने के लिए जनता के बीच यहां पर जा रहे हैं और अपना जो कामकाज है जनता के बीच यहां पर रख रहे हैं। अमित शाह यहां पर झारखंड में कई रैलियां कर चुके हैं। झारखंड के अंदर BJP का नारा अब की बार 65 पार का जो नारा है, लेकिन क्या BJP 65 सीटें मिल पाएंगी नहीं, इसके लिए आगे आपको पूरे आंकड़े दिखाएंगे। तो अब की बार BJP का एक और नया नारा, झारखंड पुकारा भाजपा दोबारा, ये झारखंड के अंदर BJP का नया नारा है। इसी बीच प्रधानमंत्री मोदी जी भी चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। हरियाणा महाराष्ट्र के बाद अब झारखंड का नंबर, क्या यहाँ पर भी गठबंधन की सरकार बनेगी? लेकिन BJP का किसी के साथ गठबंधन नहीं है, ये बड़ी खबर है। लेकिन अब तक के जो रिकॉर्ड है कि झारखंड के अंदर अब तक गठबंधन की सरकार बनती आई है, ये एक बहुत बड़ी खबर है। लेकिन अब की बार BJP 65 पार के नारे से चल रही है और किसी के साथ गठबंधन नहीं किया है। पहले चरण के लिए 30 नवंबर को वोटिंग होनी है और आखिरी चरण 20 दिसंबर को पांचवें चरण की वोटिंग होगी, जिसके लिए 23 दिसंबर को इसके नतीजे सामने आ जाएंगे। तय हो जाएगा कि झारखंड के अंदर किसकी बनेगी सरकार। लेकिन 2009 के आंकड़े किस प्रकार से रहे थे, भाजपा को 18, जेएमएम के लिए 18, कांग्रेस भी 14 सीट पर सिमट गई, जेबीएम के लिए 11, आरजेडी के लिए 5। तो इस बार जेबीएम आरजेडी कांग्रेस का गठबंधन है और एजीएस जो पार्टी है, जो BJP की समर्थक पार्टी है, उसको 5, जेडीयू के लिए 2 और अन्य के खाते में 8 सीट 2009 के आंकड़े के अनुसार गई। लेकिन 2014 में किसको कितनी सीटें, देखिए 72 सीटों पर BJP चुनाव लड़ी जिसमें से 37 मिली, लेकिन BJP फिर भी पूर्ण बहुमत हासिल नहीं कर पाई। 2014 में मोदी सरकार की अगुवाई में इस चुनाव को लड़ा गया। जेएमएम 79 सीटों पर चुनाव लड़ी लेकिन सिर्फ 19 सीटें हासिल कर पाई। कांग्रेस 62 सीटों पर चुनाव लड़ी लेकिन सिर्फ 6 सीट हासिल कर पाई, मतलब सबसे ज्यादा नुकसान कांग्रेस को हुआ। जेवीएम के लिए 63 सीटों में से यहाँ पर 8 सीट मिली। वहीं यहाँ पर एजीएस जो पार्टी उसने 8 सीटों पर चुनाव लड़ा और 5 सीट पर जीत मिली।
तो ये तो 2014 के आंकड़े थे, लेकिन 2014 में क्या एग्जिट पोल थे अन्य चैनल के अनुसार भाजपा को 52 सीटें यहां पर दिखाई थी, लेकिन मिली थी 37। जेएमएम को यहां पर 10 सीटें दिखाई थी, कांग्रेस को 9 सीटें और जेवीएम के लिए 6 सीटें, अन्य के खाते में 4 सीट इस एग्जिट पोल के अनुसार 2014 में दिखाए आंकड़े। लेकिन इंडिया टीवी के अनुसार भाजपा को 37, मतलब जो 37 सीटों का आंकड़ा यहां पर दिखाया गया था और 37 ही सीटें बीजेपी को मिली। जेएमएम के लिए 15 से 23 सीटें, कांग्रेस को 3 से 7 सीटें और यहाँ पर जेवीएम के लिए 4 से 8 सीटें, अन्य के खाते में 7 से 13 सीट यहाँ पर एग्जिट पोल के अनुसार आंकड़े दिखाए गए थे। टुडे चाणक्य के एग्जिट पोल के अनुसार 2014 में जो आंकड़े थे, भाजपा को 61 जो गलत हुआ सिद्ध, और यहाँ पर जेएमएम के लिए 12, कांग्रेस के लिए 4, जेवीएम के लिए 2 और निर्दलीय के लिए 2। ये कहीं ना कहीं एग्जिट पोल सटीक नहीं बैठा 2014 के आंकड़े के अनुसार। लेकिन 2019 के लिए क्या आंकड़े दिख रहे हैं? 81 सीटों के लिए किसके साथ है जनादेश, अब की बार किसकी सरकार, एग्जिट पोल के संभावित आंकड़े आपको दिखा रहे हैं। इन आंकड़ों में फेरबदल भी हो सकता है। आपको 26 सीटें इस बार मिल सकती हैं और बीजेपी इस बार 80 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। ऐसे में किसी के साथ गठबंधन नहीं है तो बीजेपी सिमट सकती है, अब की बार सरकार में फिसल सकती है। ये आंकड़े निकलकर आ रहे हैं। भाई कांग्रेस, जेएमएम और आरजेडी का जो गठबंधन है, इस गठबंधन को लगभग 45 सीटें मिलने का अनुमान लगाया जा रहा है एग्जिट पोल के अनुसार। कांग्रेस अपने दम पर 14 सीटें यहां पर निकाल सकती है, जेएमएम को यहां पर 30 सीटें मिल सकती हैं और आरजेडी को 1 या 2 सीटें यहां पर मिल सकती हैं। तो इनको मिला दिया जाए तो 45 सीटें आ जाती हैं। अन्य की बात करें तो 11 सीटें इनको मिल सकती हैं, जिसमें एजीएस जो पार्टी है या यहाँ पर जो अन्य दल है जिसमें नई पार्टी उभर कर आई है एआईएमआई जो अजहरुद्दीन ओवैसी की पार्टी है ये है। अन्य जो सहयोगी दल हैं या छोटे दल आते हैं वो सभी दल को 11 सीट मिलने का अनुमान है। और फिर भी आपकी जानकारी के लिए बता दें ये फाइनल आंकड़े नहीं है, फाइनल आंकड़े आपको 23 दिसंबर को देखने को मिलेंगे। इस बार जेएमएम, कांग्रेस और आरजेडी का जो महागठबंधन है, जिस प्रकार से महाराष्ट्र में कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना का जो महागठबंधन है और कहीं ना कहीं इस महागठबंधन ने बीजेपी को शिकस्त दी है, तो आप जरूर अपनी राय रख सकते हैं कमेंट बॉक्स में और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली जानकारी का नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम मिलता रहे। एक नई लेटेस्ट अपडेट के साथ फिर मिलेंगे। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।